Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग चंडीगढ़ का पीजीटी ECONOMICS का जो syllabus अभी लेटेस्ट आउट हुआ है, उसमें अपना जो सब्जेक्ट है ECONOMICS, उसके syllabus को डिस्कस करेंगे। आप लोगों को पता है चंडीगढ़ का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उन्होंने पीजीटी की 98 पोस्ट निकाली थी और 25 सितंबर से लेकर 16 नवंबर तक फॉर्म फिलिंग करने की क्या थी, डेट्स थी। लेकिन अभी तक पीजीटी के सब्जेक्ट्स का जो syllabus है वो आउट नहीं हुआ था। आज ही चंडीगढ़ की एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो साइट है उस पर पीजीटी के डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स का syllabus आ चुका है। आप वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे Telegram channel economicsbydd पर जाओगे तो आपको ये पीडीएफ वहाँ मिल जाएगी। इसमें हमारा जो ECONOMICS का जो सब्जेक्ट है आप लोगों को पता है, इसके आपको 100 क्वेश्चन आएँगे और पेपर में क्या है, नेगेटिव मार्किंग है। पेपर 1 आपका 50 मार्क्स का रहेगा, जिसके अंदर आपको यहाँ भी नेगेटिव मार्किंग है और आपको 40% दोनों ही पेपर में मिनिमम जो है वो लेने हैं। पासिंग मार्क्स आपके दोनों ही पेपर में 40% तो क्या होने चाहिए, होने चाहिए। इसके बाद देखिए हमें जो अपनी ECONOMICS के अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स को पढ़ना है, माइक्रो ECONOMICS को, macro economics, development and planning, public finance, international economics, Indian economy, states की इकोनॉमी। तो आपको ECONOMICS की 7 सब्जेक्ट्स को पढ़ना है और आपका सारा syllabus इन्हीं सब्जेक्ट्स में से आएगा। अगर हम बात करें डिटेल में टॉपिक्स की, तो सबसे पहले अगर हम बात करें माइक्रो ECONOMICS की, माइक्रो ECONOMICS में वही 12th क्लास से स्टार्ट किया इन्होंने कि एक इकोनॉमी की केंद्रीय समस्या बताओ, उत्पादन संभावना वक्र के बारे में, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को, अवसर लागत का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको डिस्कस करना पड़ेगा, या ये कह सकते हैं कि एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। उसके बाद कंज्यूमर बिहेवियर एंड डिमांड से आपको एक उपभोक्ता कब संतुलन में होता है, उसकी कौन-कौन सी कंडीशंस होती हैं, utility analyse, indifference curve approach. Demand में अगर हम बात करें तो मार्केट डिमांड, डिमांड को कौन-कौन से फैक्टर जो है वो डिटरमाइन करते हैं, जो डिमांड वाले जितने भी मूवमेंट हो डिमांड कर्व में, शिफ्ट होता है डिमांड कर्व में, सब आपको डिमांड वाले चैप्टर को पढ़ना पड़ेगा। और डिमांड वाले चैप्टर के बाद हम डिफरेंट डिफरेंट इलास्टिसिटी की बात करते हैं कि प्राइस की इलास्टिसिटी होती है, ठीक है, तो परसेंटेज इलास्टिसिटी, ये जो इलास्टिसिटी वाला आपका जो चैप्टर रहेगा, आप देखना कि आपको कौन-कौन से चैप्टर करने हैं। आपको ऑर्डिनल अप्रोच करनी है, आपको इंडिफरेंस कर्व वाला चैप्टर अच्छे से करना है, उसके बाद डिमांड वाला चैप्टर आपको करना है, और उसके बाद इलास्टिसिटी का जो आपका चैप्टर होता है, यहाँ से थ्योरी क्वेश्चंस भी आ सकते हैं और मैथमेटिकल क्वेश्चंस भी आपको पेपर में देखने को मिल सकते हैं।
उसके बाद जो माइक्रो इकोनॉमिक्स में आगे आपको चैप्टर करना है वो कौन सा है, प्रोड्यूसर किस तरह से बिहेव करता है और कैसे वो सप्लाई का डिसीजन लेता है। फर्स्ट टॉपिक आपका यही है कि प्रोडक्शन के एजेंट कौन है, प्रोडक्शन फंक्शन क्या होता है, कॉस्ट वाले chapters, different different cost production में क्या आती है, रिवेन्यू क्या होता है, इनके डिफरेंट डिफरेंट कर्व्स जो बनते हैं वो, isoquant, return to a factor. आप ये कह सकते हैं कि एक, एक प्रोडक्शन को करने में जो कॉस्ट आती है, जो रिवेन्यू होता है, जो उसके डिफरेंट डिफरेंट कर्व बनते हैं, उनके जो रिलेशनशिप होते हैं, वो सब आपको करना है। और फिर उसके बाद सप्लाई, सप्लाई कैसे होती है, सप्लाई को कौन-कौन से फैक्टर डिटरमाइन करते हैं, सप्लाई कर्व क्या होता है, सप्लाई में मूवमेंट और शिफ्ट होती है वो कैसे होती है, इलास्टिसिटी यहाँ भी आपको बतानी है, कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं सप्लाई के, थ्योरीज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन की जो थ्योरीज होती हैं जो हम माइक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं। वेलफेयर इकोनॉमिक्स इन्होंने एक वर्ड दिया है, लेकिन ये डिफरेंट डिफरेंट आपसे वेलफेयर इकोनॉमिक्स के बारे में पूछ सकते हैं। पीगू ने क्या कहा, कैल्डर ने क्या कहा, तो वेलफेयर इकोनॉमिक्स में जितने भी इकोनॉमिस्ट आते हैं, एरो इम्पॉसिबिलिटी थ्योरम वो यहाँ पूछ सकते हैं, क्योंकि इन्होंने नाम क्या दे दिया, वेलफेयर इकोनॉमिक्स। तो जितनी भी वेलफेयर इकोनॉमिक्स की थ्योरीज हैं वो आपको पेपर में देखने को मिल सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें माइक्रो इकोनॉमिक्स में जो मार्केट होती है, डिफरेंट डिफरेंट मार्केट है, परफेक्ट कंपटीशन है, इम्परफेक्ट कंपटीशन है, मोनोपोली है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है, डिफरेंट डिफरेंट मार्केट की करैक्टरिस्टिक्स हैं, तो वो सब आपके माइक्रो इकोनॉमिक्स के सिलेबस में रहेगा। और उसके बाद देखो क्या एक चीज़ इन्होंने ऐड की है कि डिफरेंट डिफरेंट मार्केट्स का आपके डिमांड या सप्लाई के शिफ्ट पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, ये सिर्फ इतना सा ही सिलेबस इन्होंने माइक्रो इकोनॉमिक्स के लिए बोला है। अगर आप देखो मैक्रो इकोनॉमिक्स में कौन-कौन से टॉपिक रहेंगे, प्राइवेट इनकम क्या होती है, पर्सनल इनकम क्या होती है, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम क्या होती है, मैक्रो इकोनॉमिक्स में जीडीपी किसको बोलते हैं, NDP, GNP, NNP at factor cost. तो ये सब आपको, आप ये कहो मैक्रो इकोनॉमिक्स में नेशनल इनकम के जितने भी फॉर्मूलेज हैं वो आपसे एग्जाम में वो पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा circular flow of income, circular flow जो इनकम का होता है वो क्या होता है, नेशनल इनकम को मेजरमेंट हम कैसे करते हैं, तीन मेथड होते हैं, income method, expenditure method, output method. ये तीनों ही मेथड आपके मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम में आएंगे। उसके बाद ये जो नेशनल इनकम और आउटपुट का डिटर्मिनेशन कैसे होता है, आपने देखा है केन्स ने इनकम और आउटपुट का डिटर्मिनेशन किया था, उसने एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई को किस तरह से इक्वल इक्वल कर कर ऐसा किया था, तो वो पूरा चैप्टर आपको यहाँ पढ़ना पड़ेगा। देखिए propensity to consume, save, involuntary unemployment क्या होता है, फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, कैसे इनकम और आउटपुट का डिटर्मिनेशन होता है, इन्वेस्टमेंट क्या होता है, इन्वेस्टमेंट का जो मल्टीप्लायर होता है, निवेश गुणक, वो कैसे काम करता है। तो आप देखिए मैक्रो इकोनॉमिक्स में जो टॉपिक्स हैं कोई डिफिकल्ट टॉपिक्स नहीं हैं। और जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, क्वेश्चन क्या आएगा आपका, एक्सेस एंड डेफिशिएंट डिमांड। हमारी डिमांड कई बार बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, कई बार हमारी डिमांड बहुत कम हो जाती है। तो यहाँ पर कि गवर्नमेंट किस तरह से अपने इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से डिमांड को गिरने से रोक सकती है और डिमांड हद से ज़्यादा बढ़ जाए तब गवर्नमेंट क्या करेगी, इस तरह से वो आपसे असेशन रीजन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि और गवर्नमेंट इसको कैसे ठीक कर सकती है। और एक जो टॉपिक आपका आएगा वो आएगा इन्फ्लेशन वाला, डिमांड पुल इन्फ्लेशन भी पूछ सकता है वो यहाँ से आपसे, और कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन को भी पूछ सकता है। मैक्रो इकोनॉमिक्स का सिलेबस अगर आप देखो तो कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। मैक्रो इकोनॉमिक्स का इतना ही आपका सिलेबस रहेगा। अगर हम बात करें डेवलपमेंट एंड प्लानिंग की, डेवलपमेंट एंड प्लानिंग में भी आप देखो कि इंडियन इकोनॉमी इंडिपेंडेंस के टाइम कैसी थी, आज कैसी है, आज कौन-कौन सी प्रॉब्लम या कौन-कौन सी पॉलिसी एग्रीकल्चर सेक्टर में या फिर इंडस्ट्री सेक्टर में और हमारे फॉरेन ट्रेड सेक्टर में हम जो हैं वो यूज़ कर रहे हैं। जो हमारे फाइव ईयर प्लान्स रहे, आपने देखा कि हमने बहुत से टॉपिक्स में डिस्कस किया है। फाइव ईयर प्लान से क्वेश्चन इन्होंने कहा है आपके सिलेबस में ऐड किया है कि फाइव ईयर प्लान और जो डिफरेंट डिफरेंट प्लानिंग थी उनमें अलग अलग कंट्रोवर्सी हुई थी, तो वहाँ से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। डेवलपमेंट प्लानिंग का सिलेबस कुछ ज़्यादा नहीं है, इन्होंने थोड़ा सा ही डाला है आपका। पब्लिक फाइनेंस के अंदर अगर आप देखो तो मनी, मनी कहाँ से जो है स्टार्ट होती है, मनी कैसे कैसे काम करती है, सेंट्रल बैंक कैसे काम करता है, आपके कमर्शियल बैंक कैसे काम करते हैं, रिसेंट जितने भी रिफॉर्म्स हुए हैं इंडियन बैंकिंग सिस्टम में हमारे जितने भी रिफॉर्म्स हुए हैं, चाहे वो 1991 का हो, 1998 का हो, तो वो सारे के सारे जो रिफॉर्म्स हैं, ठीक है, वो सब आपसे पूछे जा सकते हैं। और पब्लिक फाइनेंस का जो सिलेबस है आपका, आप देखो काफ़ी काफ़ी वास्ट सिलेबस है। आप देखो आपसे और क्या पूछा है, पब्लिक फाइनेंस के अंदर प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक फाइनेंस और theories of public revenue, public डेप्ट की, गवर्नमेंट के बजट। तो पब्लिक फाइनेंस की काफ़ी सारी थ्योरीज आपको पब्लिक इकोनॉमिक्स में पढ़नी पड़ेगी। पहला उन्होंने बोला प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक फाइनेंस कि यहाँ पर जो पब्लिक एक्सपेंडिचर की सारी थ्योरीज आपको करनी है, थ्योरीज ऑफ सोशल गुड्स की, एक्सपेंडिचर की थ्योरी और डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट अगर एक्सपेंडिचर करती है ठीक है, गवर्नमेंट ने मान लो एक्सपेंडिचर किया तो उसका प्रोडक्शन पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा, कंजप्शन पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूशन पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये सब आपको पब्लिक फाइनेंस के प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक फाइनेंस के अंदर ये सब आपको करना है। मैक्सिमम सोशल एडवांटेज की जो थ्योरी है डोल्टन की, ये भी आपके सिलेबस का पार्ट इन्होंने बना दिया। अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट की रिवेन्यू की भी बहुत सी थ्योरीज आती हैं, तो गवर्नमेंट की जो टैक्सेशन और रिवेन्यू की जो भी थ्योरीज हैं वो इसका पार्ट रहेंगी। हमारा गवर्नमेंट की ability to pay principle, effect of taxation, analyse of major tax, government ने जो अलग अलग टैक्स लगाती है गवर्नमेंट, उनको कैसे एनालाइज करना है, इनकम टैक्स हो गया, एक्सपेंडिचर टैक्स हो गया, कॉरपोरेशन टैक्स हो गया, एक्साइज ड्यूटी हो गई, सेल टैक्स हो गया, कस्टम ड्यूटी। तो ये सब जो है थ्योरीज ऑफ पब्लिक रिवेन्यू के अंदर आएगा। अगला जो टॉपिक रहेगा आपका पब्लिक डेप्ट। गवर्नमेंट अलग अलग तरीके से जो है, सरकार जो है लोन लेती है पब्लिक से, तो वो अलग अलग फॉर्म उसकी हो सकती हैं, तो गवर्नमेंट को वो डेट को वापस करना पड़ता है, डेट का कैसे मैनेजमेंट होगा, तो ये पब्लिक डेप्ट का भी सारा टॉपिक आपको पब्लिक फाइनेंस में करना है। अगला जो आपका टॉपिक रहेगा पब्लिक फाइनेंस के अंदर, आप देखो गवर्नमेंट का बजट। अब गवर्नमेंट बजट बनाती है, उसके कुछ कंपोनेंट होते हैं, उसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, गवर्नमेंट को अलग अलग रिसिप्ट्स मिलती हैं, गवर्नमेंट अलग अलग एक्सपेंडिचर करती है। उसके बाद गवर्नमेंट के बजट के भी टाइप्स होते हैं, जैसे रिवेन्यू बजट हो गया, कैपिटल बजट हो गया, तो वो सारे फॉर्मूलेज और गवर्नमेंट को जो डेफिशिएट घाटा होता है तो गवर्नमेंट घाटे को ठीक करने के लिए क्या क्या करती है, तो ये सारा टॉपिक आपको जो है वो करना है। जो गवर्नमेंट बजट को लेकर अलग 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 पॉलिसीज लेके आती है वो सब आपको करना है इसके अंदर। तो आप देखो कि आपका जो है माइक्रो मैक्रो का सिलेबस उतना नहीं है, लेकिन आपका जो पब्लिक फाइनेंस का जो सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा है। जैसे फंक्शनल फाइनेंस और डेवलपमेंट फाइनेंस होता क्या है, इनके बीच में क्या डिफरेंस है, तो डिफरेंस से भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऐसा इन्होंने सिलेबस में मेंशन किया है। उसके बाद जो आपका अगला सब्जेक्ट रहेगा आपका, देखो इंटरनेशनल ECONOMICS में कोई ज़्यादा सिलेबस इन्होंने नहीं बोला, इन्होंने कहा है फॉरेन एक्सचेंज रेट होती, फिक्स और फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट आपको पढ़नी है, उसके क्या मेरिट्स हैं क्या डीमेरिट्स हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट को आपको पढ़ना है, मीनिंग आपको पढ़ना है, उसके कंपोनेंट्स को पढ़ना है। और इंटरनेशनल ECONOMICS में और क्या चीज़ आपको पढ़नी है, जो इंटरनेशनल ECONOMICS की ट्रेड की थ्योरी है, absolute cost advantage, comparative cost advantage, Heckscher Ohlin की थ्योरी, तो वो सारी थ्योरीज आपको एक बार पढ़नी है। उसके बाद आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक ये कैसे बने, कैसे कैसे कोलैप्स हुए थे, फिर इनका और इन ऑर्गेनाइजेशन का क्या हुआ था, गठन हुआ था, डब्ल्यूटीओ कैसे बना, ये सब आपको इंटरनेशनल ECONOMICS में पढ़ना है। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको पढ़नी है, इन्होंने कहा है कि शेयर्स, जो डिवेंचर्स, जो हमारे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, जो स्टॉक मार्केट है ना, एक तरह से इन्होंने स्टॉक मार्केट को अलग से डिफाइन कर दिया कि स्टॉक मार्केट्स में हम शेयर, डिवेंचर्स का सेल परचेज करते हैं। इन सब चीज़ों को आपको पढ़ना है, कौन-कौन से इनके इंडिकेटर होते हैं। तो इंटरनेशनल ECONOMICS का syllabus भी कोई बड़ा नहीं है। अगर हम बात करें इंडियन इकोनॉमी की, तो इंडियन इकोनॉमी में आप देखोगे इन्होंने स्टार्टिंग कहाँ से की है। इन्होंने कहा है जो 1991 में जो रिफॉर्म्स हुए थे, इनका आपको क्रिटिकल एनालाइज करना आना चाहिए कि पॉजिटिव साइड भी हो और नेगेटिव साइड को भी आपको देखना है। कौन-कौन से, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन। और करंट में गवर्नमेंट ने पॉवर्टी को दूर करने के लिए क्या किया, पॉवर्टी प्रोग्राम, रूरल डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट आज के टाइम में क्या कर रही है, एग्रीकल्चर की classification, alternative farming, organic farming, human capital formation. ये जो करंट में जो इंडियन इकोनॉमी में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनसे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा सकते हैं। या फिर हम ये कहें ग्रोथ एजुकेशन सेक्टर के इंडिया में इस टाइम कैसी हो रही है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी कितनी है, क्या हमारे यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम्स हैं, सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हम चाहते हैं तो वो क्या होता है, उसके मीनिंग क्या है, और अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है तो इकोनॉमी पर या रिसोर्सेज पर या इन्वायरमेंट पर क्या इसका इम्पेक्ट पड़ेगा। तो ये सब टॉपिक आपको इंडियन इकोनॉमी में करने हैं। जो लास्ट टॉपिक आपको करना है वो है डेवलपमेंट एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया। ये आपने देखा होगा केवीएस में भी ये क्वेश्चन था कि, कि हमारा अपनी नेबर कंट्रीज़ के साथ डेवलपमेंट एक्सपीरियंस कैसा है। इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, तो इनके साथ हमें अपना डेवलपमेंट का कंपैरिजन जो है वो भी स्टडी करना है, उससे भी हमसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके अलावा लास्ट जो सब्जेक्ट हमारे पास बचा, और आपको क्या करना है, जो ये पॉपुलेशन वगैरह होती है, सेक्टोरियल डेवलपमेंट होता है, ये सारे इंडिकेटर्स जैसे एच डी आई आपसे पूछा जा सकता है, पी क्यू एल आई आपसे पूछा जा सकता है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स यहाँ नहीं बोला, लेकिन ये सब आपसे पूछे जा सकते हैं। लास्ट जो आपका सब्जेक्ट रहेगा, इन्होंने स्टैट का syllabus भी देखो कोई बड़ा नहीं है। स्टैट में भी पहले आपसे इंट्रोडक्शन ही पूछेंगे वो कि मीनिंग क्या होता है स्टैट का, स्कोप क्या है, क्या इंपॉर्टेंस है स्टैट्स की ECONOMICS के अंदर, डाटा जो है आप कैसे कलेक्ट करते हो, कैसे उसको ऑर्गेनाइज करते हो, इंडिया में सेंसिक्स जो सिस्टम है, ठीक है, वो कैसी है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन क्या है, वो क्या करती है, स्टैट के अंदर और चीज़ें जो आपको मैथमेटिकली जो चीज़ें करनी है, सेंट्रल टेंडेंसी वाला चैप्टर आपको करना है, geometric mean, harmonic mean, measures of dispersion को कैसे निकालते हैं, उसके बाद लोरेंज कर्व आप कैसे निकालते हैं, और कोरिलेशन क्या होता है, कार्ल पियर्सन कोरिलेशन, ठीक है, स्पियर्समैन रैंक कोरिलेशन, Introduction of index number, index number में भी आपको टाइप्स ऑफ इंडेक्स नंबर दे रखे हैं, wholesale price index number, consumer price index number, index of industrial production and uses of index number. आप देखो आपका स्टैट का कुछ भी syllabus नहीं है बिल्कुल, यहाँ तो थ्योरी ही आपको पढ़नी है और यहाँ पर आपको सेंट्रल टेंडेंसी वाला चैप्टर करना है, आपको कोरिलेशन वाला चैप्टर करना है और आपको इंडेक्स नंबर वाला चैप्टर करना है। ये आपका चंडीगढ़ का PGT ECONOMICS का syllabus है जो आपके 100 क्वेश्चन सब्जेक्ट से आएंगे और 1/4 आपका क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग रहेगी। अगर syllabus के हिसाब से पेपर आता है तो आप देखना पेपर इजी रहेगा क्योंकि syllabus कोई मुश्किल नहीं है। वैसे हम different different previous year question papers solve करते रहेंगे और जो इम्पोर्टेंट टॉपिक इस syllabus में है उनको भी हम चैनल पर डिस्कस करेंगे। I hope so आपको ये syllabus समझ आया होगा। आपको इसकी पीडीएफ हमारे Telegram channel economicsbydd पर मिल जाएगी, आप वहां पर जुड़ सकते हैं क्योंकि जितने भी हम चैनल पर जो भी डिस्कस करते हैं उसकी वहां पर हम पीडीएफ जो आपको मैं प्रोवाइड करा देती हूँ। I hope so आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। Thank you so much for watching this.